आप सभी का मेरे वीडियो पे स्वागत है। आज के वीडियो में आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर बताने वाली हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि BC Sakhi की एक माह की इनकम आमदनी कितनी कैसे होगी, पचहत्तर हज़ार में से केवल पचास हज़ार खर्च करने हैं तो पच्चीस हज़ार का क्या करना है, कहाँ रखने हैं और पचास हज़ार में हम क्या क्या उपकरण खरीद पाएंगे। तो आज की वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लीजिए और आगे भी आपको ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी की वीडियोस मिलती रहेंगी। चलिए आज के वीडियो पर बात करते हैं। अब यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहले कुछ कमेंट्स हैं, इनके बारे में ज़रूर बात करेंगे। बहुत सारे प्रश्न आप लोगों ने पूछे हैं और मैं कल से कोशिश कर रही हूँ कि मैं वीडियो बनाऊँ। मैं भी बहुत चिंतित हूँ कि आपको आपका आंसर मिल जाए, लेकिन मैं क्या करूँ, कल से कल बारह बजे के बाद से हम लोग की मीटिंग थी और चूँकि हमारे यहाँ जो है सच बताऊँ तो कोरोना की वजह से बहुत लेट हो गया है। हमारे गांव में अभी समूह तो अच्छे खासे बारह तेरह समूह चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है कि ग्राम संगठन नहीं था जो मुझे बनवाना था और गांव में काफ़ी लोग जागरूक भी नहीं, उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं थी। तो महिलाओं की हेल्प करने के लिए आ, मुझे ये काम जो है जल्द से जल्द करवाना था और ये बहुत पहले हो जाना था, लेकिन काफ़ी लेट हो गया। तो हमारे यहाँ क्या है कि क्लस्टर बन चुका है, यानी कि पहले समूह बनते हैं, फिर वीओ बनता है और फिर क्लस्टर बनता है। लेकिन देर हो गई है तो आनन फानन में जल्दबाजी में अधिकारियों ने जल्दी से क्लस्टर बना दिया है और वो बाहर से जो है महिलाएं पुराने समूह की जो है बुलाकर क्लस्टर तैयार करा लिया है। और उसके बाद जो है वीओ के गठन की तो जब मैंने मैं वहाँ पे बात की है तो बोलते हैं कि आपके यहाँ वीओ ही नहीं बना अभी तक और जानकारी ही हमको नहीं थी, हम समझते थे बना है। फिर हमने सारा उनको सब काफ़ी कुछ बातचीत हुई वहाँ पे। तो मैं मीटिंग में थी, वहाँ पे बहुत दिक्कत थी कि आ, मुझे तीन चार घंटा मीटिंग में हो गया। फिर उसके बाद मैं थक भी गई, घर के भी काम होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना पाई हूँ। चलिए मैं अपनी बात ना करते हुए आपकी बात करूँगी कि यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए कि विभा मिश्रा जी हैं, बहुत इनको जो है मतलब यहाँ पे पूछा है कि मैम मेरी मम्मी लक्ष्मी समूह की सदस्य है और कोई इनकम नहीं होती है क्योंकि किसी काम की जानकारी नहीं मिलती है, क्या कोई काम मिल सकता है इसमें? जी हाँ, बिल्कुल मिल सकता है। समूह में आपको बहुत सारे काम मिलेंगे, बस आपको जानकारी नहीं है। और क्यों नहीं है, कैसे नहीं है, देखिए कमेंट आप लोग करते हैं लेकिन कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जिनका डिटेल में हमको उत्तर समझाना पड़ता है और आपसे भी बहुत कुछ पूछना पड़ता है कि आपका समूह कब बना, कैसे बना, क्या किया, बहुत सारे प्रश्न होते हैं। तो आप हमें Instagram पे ज़रूर फॉलो करें और जितने भी हमारे फॉलोअर्स हैं, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर आपका Instagram अकाउंट नहीं है तो कोई नहीं, आप उसको बना लीजिए, उसमें क्या दिक्कत है। वहाँ पर भी तो आप इनकम कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि वो बिजनेस का एक प्लेटफॉर्म है।
अगर आपको सामान बेचते हैं तो आप वहाँ पे अकाउंट बनाइए, आप अपने फ़ोटो और सब कुछ शेयर कीजिए अपने बारे में, वहाँ से आपको कस्टमर मिलेंगे। ऑनलाइन आप सामान भी बेच सकते हैं, वहाँ पे आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे। तो बहुत सारा मतलब आप जो है सर्च करिए, जानकारी करिए, इंस्टाग्राम का अकाउंट बनाइए, हम वहाँ पे मैसेज करिए, मैसेज के अकॉर्डिंग हम आपसे बात कर लेंगे और आवश्यक हुआ तो जैसे भी मतलब हम बात कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे इनको बता देते हैं विभा मिश्रा जी को कि आपने प्लीज़ रिप्लाई मैम कहा है। हमें भी बहुत चिंता होती है ना, हम हम चाहते हैं, मेरा उद्देश्य वीडियो बनाने का ये नहीं है कि मैं यहाँ पे इनकम करूँ, या मेरा फर्स्ट उद्देश्य यही है कि मैं आप लोगों की मदद कर सकूँ, जागरूक करके आप लोगों को सही जानकारी प्रोवाइड करा के। तो देखिए, अगर आपकी मम्मी सदस्य के तौर पर हैं और कोई भी जानकारी आपको नहीं मिलती तो क्या आपका ग्राम संगठन बना है? मेरा ये तो प्रश्न होगा ही। बना है तो क्या सी एल एफ बना है, क्या वहाँ कोई अधिकारी आते हैं? बहुत सारे प्रश्न हैं। तो आप हमको ये ज़रूर बता दीजिए आपका समूह कितने दिन हो गए हैं बना हुआ, आपकी मम्मी कब से समूह चला रही हैं और समूह में क्या है वो, और समूह में आगे ग्राम संगठन बना है कि नहीं बना है, और आपके यहाँ कौन-कौन दीदियाँ किस-किस पद पर चुनी जा चुकी हैं और आपका बीके कौन है। ये सारे प्रश्न हमें आ, हमारे आपसे हैं। तो आप अगर हमें बताएंगी सही में डिटेल में तो हम आपकी कोई मदद ज़रूर कर पाएंगे। और समूह की तो हम बहुत जानकारी आपको प्रोवाइड करा सकते हैं, बस आप जो है डिटेल में हमको बताइए। विभा मिश्रा जी का यहाँ पे आ, ये भी कमेंट आया है कि समूह सखी के सदस्य का क्या काम मिल सकता है। अब समूह सखी का सदस्य का काम क्या मिल सकता है, सदस्य का ये थोड़ा सा हमको ऑड लग रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा है कि आप हमसे क्या पूछना चाहते हैं। फ़िलहाल तो समूह सखी का काम मिल सकता है और हम इस पर भी बहुत अच्छे से समझाए हैं, वीडियो बनाई हमने है, आप उसको जाकर देख लीजिए एक बार। और एक चीज़ और बता दें कि समूह सखी को कम से कम सात या पाँच समूह देखने के लिए दिए जाते हैं, छः भी दिए जा सकते हैं, दस भी दिए जा सकते हैं, बारह भी। ये समूह सखी पे निर्भर करता है कि वो कितना जो है समूह को देख पाएगी, उसी के हिसाब से उसकी इनकम होती है। और इनकम कितनी होती है, रजिस्टर कैसा होता है, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई है और जा कर के आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब किए हैं तो जा कर के सभी वीडियोस देखिए ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो पाए। और इसके बाद मैं आपको, अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं समूह सखी के बारे में, तो दोबारा से अपने आपके मन में जो सवाल हो कमेंट में ज़रूर कीजिएगा विभा मिश्रा जी। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़ने के लिए। आपका अगला कमेंट है कि मैम मेरी माँ फॉर्म डाली थी लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है।
बहुत सालों से समूह चला रही हैं। जी, आप अपनी मम्मी के बारे में पूछ रही हैं सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है, BC Sakhi में ही डाली हैं, सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है, कैसे नहीं हुआ है, मैं आपको बता दूं। दरअसल आपकी मम्मी बहुत सालों से समूह चला रही हैं, इससे मतलब नहीं है यहाँ पे कि आप कितने साल से समूह चला रही हैं। BC Sakhi बनने के लिए आप हाई स्कूल कम से कम पास होनी चाहिए। आपका जो तीन आपके गांव में दीदियां जो है वो शॉर्ट लिस्ट श्रेणी में रखी गई हैं, पहली शॉर्ट लिस्ट और दो स्टैंड बाई। अगर आपका फॉर्म पूरा सही भरा था, ओके था, तो फॉर्म से ही महिलाएं सिलेक्ट हुई। जिनके फॉर्म सही भरे हैं, जिन्होंने फॉर्म में सही सही उत्तर भरे थे, उन्हीं तीन महिलाओं को सिलेक्ट किया गया। फॉर्म तो आपके गांव से दस भरे होंगे, पाँच छः भरे होंगे, आठ भरे होंगे, कितने भी लोगों ने भरे होंगे, मगर उनमें से तीन फॉर्म जो सही भरे थे उनको ही सिलेक्ट किया गया। और उन तीन सही फॉर्म में से भी एक फॉर्म को ही चुना जाएगा जो सबसे सही भरा होगा, फर्स्ट नंबर पे होगा, उसी को ट्रेनिंग मिलेगी और उसी को ही ज्वाइनिंग मिलेगी अगर वो पास हो जाती है पेपर को तो। और अगर वो फेल हो जाती है या ट्रेनिंग छोड़ देती है, कोई भी कारण होता है, तब उसके नीचे वाले स्टैंड बाई को मौका दिया जाएगा। यहाँ पर समूह अनिवार्य इसलिए है क्योंकि समूह का ही ये काम है और समूह के लिए ही ये BC Sakhi रखी जा रही हैं। इसलिए आप पहले समूह में जुड़ी होंगी तो ठीक है, नहीं तो बाद में भी जुड़ने का मौका मिलता था। चूँकि अब BC Sakhi की तैनाती को काफ़ी लेट हो चुका है, इसलिए समूह पहले से जुड़ा हुआ मांग रहे हैं ताकि ट्रेनिंग के बाद सीधे आपकी सारी फॉर्मेलिटी पूरी करने के बाद ज्वाइनिंग सीधे करा दी जाए, समूह का झंझट ना हो। इसलिए पहले से आप समूह में जुड़ के ही वहाँ पर जाएंगी। अगला है सिन्हा सिस्टर, यहाँ पे इन्होंने पूछा मैम पटना ट्रेनिंग कब स्टार्ट होगा? जी, जैसे ही कोई हमें जानकारी मिलेगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। और फ़िलहाल तो कोरोना की वजह से ट्रेनिंग अभी एक दो जगह पर कहीं स्टार्ट होने वाली हैं, लेकिन अभी तक ट्रेनिंग किसी की भी नहीं हुई है। जो पहले हुई थी कोरोना सेकेंड वेव के पहले जो हुई थी वही ट्रेनिंग हो पाई है, उसके बाद अभी तक ट्रेनिंग किसी की नहीं हुई है, कहीं पर नहीं हुई है। और बाईस जो है जून के बाद ही ट्रेनिंग कहीं कहीं स्टार्ट हो रही है, धीरे धीरे हर जगह ट्रेनिंग होगी। और आप आराम से ये सोचिए कि ट्रेनिंग होएगी और उन्हीं की होगी जिनको ट्रेनिंग होने वाली है, उनको कॉल ज़रूर आएगी। आप जो है बस अपडेट रहिए। यहाँ पर स्नेहा जी ने पता नहीं ये क्या लिखा है, तो आपकी समझ में आए कोई लोग तो बताइएगा, फ़िलहाल मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है जी। स्नेहा जी आप दोबारा से जो है वो कमेंट कीजिएगा। और यहाँ पे कुमार मिश्रा जी हैं, कृपया ये बताने का कष्ट करें कि जिन सखी का चयन हो चुका है और तीन माह या चार माह हो गया है, उनको चार हज़ार मानदेय के अलावा किस किस कार्य का क्या क्या कमीशन मिलता है, कृपया पूरी डिटेल भेजें। जी, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है और आप जैसे लोग ही ऐसे क्वेश्चन करेंगे तभी तो लोगों को जानकारी हो पाएगी। आपने बहुत अच्छा ये कमेंट हमें भेजा है और हम इस पर एक वीडियो बना देंगे और आपको समझा देंगे कि कैसे क्या है। और इसके अलावा यहाँ पर हम आपको बता दें कि BC Sakhi जो है वो विशेषकर स्वयं सहायता समूह के लिए रखी गई है, लेकिन साथ ही सरकार ने उसको पूरे गांव की सेवा करने की जिम्मेदारी भी दी है। तो BC Sakhi को जो है वो सबसे पहले तो समूह सखी के रूप में कार्य करना है और समूह सखी का कार्य करने पर उसे बारह सौ रुपये मिनिमम मिलेगा और अधिक काम करेगी तो इससे अधिक भी मिलेगा। और कैसे मिलेगा इस पर मैंने पहले से वीडियो बना दी है, आप जल्दी से उस वीडियो को जाकर देखिए। अभी मैंने पिछली वीडियो बनाई है कि समूह सखी का मानदेय और समूह सखी का रजिस्टर, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए। लिंक हम ऊपर आई बटन में दे देंगे, लास्ट में एंड स्क्रीन पर वीडियो लगा देंगे, वहाँ से देख लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में भी हम लिंक डाल देंगे, वहाँ से देख लीजिएगा। समूह सखी BC Sakhi भी बनेगी और बाकी भी समूह सखी होती हैं गाँव में। अगर पहले से समूह सखी होगी कोई, वो अपना काम करेगी और आप जो BC Sakhi बनेगी और आप भी समूह सखी बनेंगी तो आपको भी समूह दिए जाएंगे देखने के लिए। मान लीजिए आपके गांव में बारह तेरह पंद्रह समूह हैं, तो सात आठ समूह अगर समूह सखी देख रही है तो उसमें से बाकी आपको भी देखने को दिया जाएगा। फिलहाल तो समूह सखी अलग होती है, BC Sakhi अलग होती है, लेकिन BC Sakhi को समूह सखी का भी काम करना पड़ता है, तो उस समूह सखी का भी मानदेय उसको मिलता है। समूह सखी का कितना काम है और बारह सौ रुपये जो समूह सखी की वजह से, समूह सखी का काम करने की वजह से आपको मिलेंगे, उस पर वीडियो में मैंने बना दी है, देख लीजिए, वो भी आपको मिलेगा। और प्लस जो आप पूरे गांव की सेवा करेंगे, जमा निकासी करेंगे, लेन देन करेंगे, खाता खुलवाएंगे, लोन करवाएंगे, इन सब पे आपका क्या कमीशन और कैसे महीने की इनकम होगी, इस पर मैं अगली वीडियो में आपको बता दूंगी, तो वो वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलें। जुड़े रहिए हमसे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिसने अभी तक नहीं किया है कर लीजिए, क्योंकि आगे हम आपको बहुत सी ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे छाया संजय टंकी इन्होंने लिखा हुआ है, आ, कैसे पता चलेगा ग्राम में BC Sakhi बन गए हैं। जी, आपका प्रश्न तो बिल्कुल सही है, ताकि जो लोग वेट कर रही हैं उनको ये क्लियर हो जाए कि हमारे गांव में बन गई हैं या नहीं बन गई हैं। तो फिर अगर कोई बन गया है तो आप दूसरी जगह अप्लाई कीजिए, दूसरी जॉब की तैयारी कीजिए। तो देखिए, BC Sakhi आपके गांव में बन गई है या नहीं गई है, इसको आप इस तरह से भी चेक कर सकते हैं कि पहला तो आप अपने गांव में जितने लोगों से भी जानकारी है कर लीजिए, मिल लीजिए कि आप मतलब कि गांव में कोई ने फॉर्म भरा था, कोई सिलेक्ट हुआ या नहीं, या आप प्रधान से ही पूछ लीजिए, उनको तो सारी जानकारी होती है, क्योंकि प्रधान के पास ही हर योजना की जानकारी आती है, हर अधिकारी उनसे ही मिलने आता है। तो BC Sakhi के बारे में आपके गांव में अगर कोई जानता होगा, सबसे पहले तो प्रधान जानते होंगे, उसके बाद आंगनबाड़ी ज़रूर जानती होंगी, उसके बाद आशा ज़रूर जानती होंगी, और आशा के अलावा सी एस सी पॉइंट है तो वो भी जानता होगा, और आंगनबाड़ी ये इतने लोग जो हैं तो थोड़ा बहुत इनको पता होता है कि कौन है कौन नहीं। अगर सिलेक्ट हो गई है तो ये लोग जान जाएंगी और नहीं हुई है तो इनको भी नहीं पता होगा। और इस तरह आप पता कर सकते हैं, या फिर आप सीधे सीधे जो आपके BC Sakhi के ऐप पर जो आपका नोटिफिकेशन आता है उसके नीचे जो नंबर होता है उस पर कॉल करके आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि मैं इस गांव से हूं और मैंने BC Sakhi में अगर आपने आवेदन किया है तो आप अपना नाम बता दीजिएगा, अपने गांव का ब्लॉक का नाम पूछेंगे और इस तरह आप जानकारी वहां से कर सकते हैं और वो आपको पूरी डिटेल बता देंगे कि किसका चयन हुआ है या नहीं हुआ है, तो कैसे क्या स्थिति है। इसके बाद इन्हीं का छाया जी का फिर एक और कमेंट है, मैम अभी समूह का खाता नहीं खुला खुला प्लीज़ बताइए क्या करें, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए समूह का खाता नहीं खुला, लेकिन आपने समूह फिल कर दिया है कि नहीं ये बताइए। समूह फिल कर दिया है तो ठीक है, क्योंकि खाता नहीं खुला तो जल्द से जल्द आप खाता खुलवा लेंगे। जब तक आप आपका ट्रेनिंग जैसे मान लीजिए होने को आ गया तो आप जब तक ट्रेनिंग पूरी करें करें तब तक आपका खाता खुल जाना चाहिए। जब आपका पचहत्तर हज़ार का पैसा आने वाला होगा उससे पहले आपका खाता खुल जाना चाहिए, ये समझ लीजिए। अगर अभी नहीं खुला है तो जल्दी खाता खुलवा लें। आप ब्लॉक पे जाके बीएमएम जी से बात करिए, बीएमएम जी बैंक से बात करके और शीघ्र आपका खाता खुलवाएंगे, क्योंकि इस समय जो करंट टाइम है मैं आपको सच बता दूं ना, सरकार इस पर बहुत फोकस कर रही है और बहुत शीघ्र सारे काम करवा रही है। इस समय काम बहुत तेज़ी से हो रहे हैं एनआरएलएम के और समूह के। इस समय आप तो काम करवा सकते हैं, आप बस मिलिए जाके बीएमएम से, ब्लॉक पे जाइए। छाया जी का और कमेंट है, मैम समूह तो बन गया है पर अभी बैंक में नहीं चल रहा है, क्या करें? जल्दी से खाता खुलवाइए और जो कुछ भी बचत आपकी हुई है दस दस रुपए की वो उठाकर बैंक में जमा कर दीजिए। और जो है भाग दौड़ तो करनी होती है, कोई भी चीज़ इतनी आसानी से नहीं मिल जाती, तो आपको जाना तो पड़ेगा ही ब्लॉक पे। अगर ब्लॉक से आपका खाता खुलने का फॉर्म जमा हो चुका है बैंक में तो आप बैंक में पता कर लीजिए, नहीं तो आप ब्लॉक में बीएमएम से पता करिए, वही बैंक मैनेजर से बात करके आपको बताएंगे। इसके बाद यहाँ पे कुमार मिश्रा जी का है, कृपया बताने का कष्ट करें। वही इन्होंने दो बार कमेंट किया था, तो यहाँ पे चलिए कोई नहीं, आपको हम बता देंगे। और इसके बाद यहाँ पे ये झरना नमाता जी, ये इन्होंने बस इतना ही अपना नाम लिखा है, चलिए। और बीके के बारे में काफ़ी डाउट्स हैं लोगों को, बीके की मैंने वीडियोस डाली है और नौ हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी को लेकर भी बहुत सारे प्रश्न हैं। मैं आ, कल जब मैं मीटिंग में गई थी तो मैंने इस पर मैंने बहुत सारे सवाल पूछे हैं। आने वाली वीडियोस में मैं बारी बारी उस रिकॉर्डिंग को भी सुनाऊंगी, मैं वहाँ से रिकॉर्ड करके लाई हूँ और आपको बताऊंगी कि मैम ने क्या क्या समझाया है और क्या क्या बताया है।
और यहाँ पे बीके के बारे में आपको डिटेल से हर एक बात बताऊंगी। फ़िलहाल तो चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको वीडियोस मिल जाएंगी। चलिए देखते हैं आगे और जुड़े रहिए हमसे और हमारी चैनल के माध्यम से जानकारी प्राप्त करते रहिए। यहाँ पर इरफान अंसारी जी हैं, इन्होंने पूछा है मैम ब्लॉक कमी कसीमाबाद ग्राम रसूलपुर जिला गाजीपुर की ट्रेनिंग कब होगी? जी बिल्कुल, अभी ट्रेनिंग कहीं नहीं शुरू हुई है और जहाँ कहीं भी शुरू होने वाली है वो आ, मतलब कि 22 जून के बाद ही होने वाली है। इस पर मैंने वीडियो बनाई है तो आप जो है देखिएगा। ट्रेनिंग तो जिसकी जिसकी बाकी है उसकी होकर ही रहेगी, होगी ही। बस लेट हो रहा है तो कोरोना की वजह से लेट हो रहा है। बस आप अपडेट रहिए, जानकारी करते रहिए, चाहे हमसे जानकारी कीजिए या अन्य जगह से, अन्य वे जो आपके जिससे भी सही समझे जानकारी करते रहिए ताकि आपका ट्रेनिंग छूटने ना पाए। और जैसे ही हमें कोई जानकारी मिलेगी हम आपको ज़रूर बता देंगे। सपना तिवारी जी ने पूछा है कि एसबी की यानी कि ट्रेनिंग होने के बाद ज्वाइनिंग होगी क्या? सभी की ट्रेनिंग पूछा होगा यहाँ ने। जी सभी की ट्रेनिंग मतलब कि सभी की ट्रेनिंग ये तो नहीं है, सभी की ट्रेनिंग अगर होने के बाद ज्वाइनिंग होती तो फिर इतनी BC Sakhi जिनकी तैनाती हो चुकी है वो हो कैसे जाती, सभी इकट्ठा ही अट्ठावन हज़ार होती। फ़िलहाल तो जिसकी जिसकी ट्रेनिंग हो जाती है उस क्षेत्र में वहाँ पे ज़िले के हिसाब से, ब्लॉक के हिसाब से जो भी है वो ज्वाइनिंग करवाते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए सपना जी ने एक और कमेंट किया है कि मैम जानकारी करके बताइए, मैम सामान बैंक में मिलेगा या बैंक में कुछ समन, ये कुछ मेरी समझ में नहीं आ रहा, सामान लिखा है कि समन लिखा है। जो पचहत्तर हज़ार रुपया आपको मिलेगा उसमें से पच्चीस हज़ार रुपये आप खर्च नहीं करेंगे, वो तो आपको लेन देन करने के लिए बैंक में ही रख लेना है अपने अकाउंट पर। पचास हज़ार में आपको ख़रीदना है और क्या क्या ख़रीदना है मैं आपको इसके बारे में बता दूं। तो देखिए मैं अभी आपको इसके बारे में बताऊंगी, देख लेते हैं। एक कब कमेंट आपने और किया है कि ज्वाइनिंग कहीं पर हुई है मैम, मेरा ओडी अकाउंट खुल गया है, अब कितना टाइम लगेगा ज्वाइनिंग में? देखिए वेट करिए कि ओडी अकाउंट खुल गया है तो आपका ज्वाइनिंग भी शीघ्र हो ही जाएगा। ओडी अकाउंट खुलना मस्ट है। ओडी अकाउंट क्यों खुलवाते हैं, ओडी अकाउंट क्या होता है, इसको जानने के लिए आप मेरी नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। उसमें मैं ओडी अकाउंट के बारे में आपको डिटेल से बताने वाली हूँ। ओडी अकाउंट क्या होता है, क्यों खुलवाते हैं, किस लिए खुलवाते हैं, कैसे ओडी अकाउंट को आप चलाएंगे, इसमें क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, इस पर भी मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ एक चीज़ जो आपने भी पूछी है कि जो सामान मिलेगा पचास हज़ार में आपको ख़रीदना है तो क्या क्या ख़रीदना है वो देख लीजिएगा।
चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपको पचास हज़ार में क्या क्या उपकरण खरीदने हैं। तो पहला आपका है पचास हज़ार रुपये, नीचे पच्चीस हज़ार लिखे हैं। और पचास हज़ार में आपको क्या क्या खरीदना है यहाँ पे देख लीजिए। बीसी पॉइंट यानी डेस्कटॉप कंप्यूटर या ऑब्लिक लगा हुआ है, उसके बाद लैपटॉप विद ओरिजिनल सॉफ्टवेयर लिखा है। तो आपको लैपटॉप ख़रीदना है या डेस्कटॉप ख़रीदना है, तो मैक्सिमम लोग लैपटॉप ही ख़रीदते हैं।
ओरिजिनल सॉफ्टवेयर वाला लैपटॉप होना चाहिए। उसके बाद प्रिंटर और स्कैनर आपको लेना है, वेब कैमरा एक लेना है, बायोमेट्रिक डिवाइस जो होती है मतलब बायोमेट्रिक मशीन वो लेनी है, और डाटा कार्ड लेना है, यूपीएस और पिन पैड लेना डिवाइस है, कैश बॉक्स, ये सब आपको ख़रीदना है। तो पचास हज़ार के आपके ये उपकरण आपको ख़रीदने हैं और पच्चीस हज़ार आपको अपने बैंक में सुरक्षित रखना है ताकि उससे आप लेन देन कर सकें। और इधर लिखा हुआ है this amount will be provided by as loan to SSG member. सीधी सी बात वही कि आपको समूह के खाते में ही पचहत्तर हज़ार रुपया दिया जाएगा और समूह में इसीलिए आपको जोड़ा जा रहा है। तो समूह के लिए आप काम करेंगे तो समूह के खाते से आपको पचहत्तर हज़ार निकाल लेंगे, पचहत्तर हज़ार पूरा आप निकाल लेंगे समूह के खाते से और पच्चीस हज़ार आप अपने खाते में रखेंगे और पचास हज़ार में आपको ये सारे उपकरण खरीदने हैं। उपकरण आपको स्वयं खरीदने हैं, कोई बैंक या कहीं से भी आपको नहीं दिए जाएंगे, आपको मार्केट से खुद खरीदना है। और पचास हज़ार में आपको सारी वो ज़रूरी उपकरण जो बताए जाते हैं वो आपको सही और अच्छी जो है कंपनी के और अच्छे उपकरण ओरिजिनल खरीदने हैं। तो ये सब आपको स्वयं से ही तैयारी करनी है और अपना ऑफिस तैयार करना है।
चलिए अब हम आपको जो है वो ओडी अकाउंट के बारे बारे में नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बता देंगे। और यहाँ पे ज्योति सिंह जी हैं, तो इन्होंने पूछा हुआ है मैम सुल्तानपुर जयसिंहपुर ब्लॉक की ट्रेनिंग कब तक होगी। देखिए जिसकी भी ट्रेनिंग होगी उसको कॉल ज़रूर आएगी। आप लोग ना यूट्यूब पे ये जैसे कि आप परेशान रहते हैं कि मैम ट्रेनिंग कब होगी, ट्रेनिंग कब होगी, कोई भी यूट्यूबर आपको ये नहीं बता सकता है कि ट्रेनिंग एग्जैक्ट कब होगी। वो भी सर्च करते हैं, जानकारी इकट्ठा करते हैं, जब उनको जहाँ की जानकारी प्राप्त हो जाती है तो वहाँ की बता देते हैं। क्योंकि ट्रेनिंग के बारे में तो आपके ब्लॉक पे, आरसेटी पे, आपके एनआरएलएम ऑफिस में ये अधिकारी ही जानते होंगे कि आपकी ट्रेनिंग कब होने वाली है। तो जो कोई इनके थोड़ा बहुत जानकारी अपने कर लेते हैं जहाँ कहीं की हो जाती है किसी भी माध्यम से, तो वो बता दिया जाता है। तो अगर हमें आपके बारे में जानकारी मिल जाती है तो हम ज़रूर बता देंगे, क्योंकि हम लोग भी सर्च करते रहते हैं। और फ़िलहाल तो आप सही जानकारी तो आपको ब्लॉक से ही मिल पाएगी। और देखिए जितनी भी BC Sakhi की आवेदक है, मैं एक सच आपको ज़रूर बता दूं कि प्लीज़ आप लोग ये समझ लीजिए, शुरू से बताया जा रहा है कि एक गांव में तीन लोग महिलाएं जो हैं वो रखी गई हैं शॉर्टलिस्ट। पहली तो रेल में शॉर्टलिस्ट है जिसकी ट्रेनिंग होनी है, दो स्टैंड बाई हैं। तो स्टैंड बाई अपना जो है समय बहुत खर्च कर रही हैं इस पर कि काश उनका भी हो जाए, तो हो सकता है उनका हो जाएगा, कोई इसमें टेंशन की बात नहीं है। लेकिन आप ये अच्छे से घर मत बैठे रहिए, घर बैठे रहने से आप सिर्फ इंतज़ार करती रहेंगी, वेट करती रहेंगी, प्रतीक्षा में रहेंगी और ऐसे ही आप यूट्यूब पर सर्च करती रहेंगी। पर सच बात बताऊं, आप सभी दीदी जो भी स्टैंड बाई पर हो, प्लीज़ अपने ब्लॉग पर जाइए, बीएमएम से एक बार रिक्वेस्ट कीजिए और बोलिए कि आपके बीएमएम जो भी सर मैडम जो भी हैं उनसे बोलिए, सर आप क्लियर बता दीजिए कि हमारे गांव में कौन सी महिला BC Sakhi के लिए शॉर्ट लिस्ट हुई है और कौन सी महिला है। आप इतना बता दीजिए, उस महिला का नाम ना बताइए, पर ये बता दीजिए कि हमारे गांव में शॉर्ट लिस्ट कोई महिला हुई है क्या, वो बता देंगे कि हाँ हुई है और उसके डॉक्यूमेंट यहाँ जमा भी हो चुके हैं, क्योंकि जो भी महिला शॉर्ट लिस्ट हुई होगी, जिसका भी ट्रेनिंग होने वाला होगा, उसका एक बार ब्लॉक पर डॉक्यूमेंट सारे जमा करवाए जाते हैं। तो ब्लॉक वालों को सब पता होता है कि किसका आपके गांव से चयन हुआ है। तो इतना तो आपको पता ही चल जाएगा कि हाँ मेरे गांव से कोई ना कोई चयन हो चुका है। तो आप उसको जो है ऐप को अपडेट तब भी करते रहिएगा, हो सकता है कि वो फेल हो जाए और आपको मौका मिल जाए, तो आप अपडेट रहिएगा, पर आप दूसरी तैयारी भी करते रहिएगा, क्योंकि इसके बाद जो, जो है मैं आपको बताने वाली हूँ कि BC Sakhi की नौकरी के बाद आपको बहुत सारे अवसर मिलेंगे अगर आप समूह से जुड़ी हुई हैं तो। और मेरी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बहुत बड़ी खुशखबरी और बहुत अच्छी न्यूज़ भी बताने वाली हूँ, क्योंकि आप जो हैं बहुत लोग जानते भी होंगे, नहीं भी जानते। BC Sakhi अगर आप नहीं बन पाई हैं, BC Sakhi ध्यान सुनिएगा, BC Sakhi अगर आप नहीं बन पाई हैं तो भी आप अपने गांव में BC Sakhi बन सकती हैं। और कैसे बन सकती हैं, उसी के बराबर पैसा कमा सकती हैं, कैसे कर सकती हैं, मैं इसको आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाली हूँ, तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जानकारी ना होने से हम लोग पीछे रह जाते हैं। इसलिए जागरूक बनिए और आगे रहिए, हमारे चैनल से जुड़ जाइए ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो। तो BC Sakhi में सिलेक्ट ना होने के बाद भी आप BC Sakhi में सिलेक्ट हो सकते हैं और BC Sakhi बनकर BC Sakhi के बराबर खड़े हो सकते हैं। यानी आप अगर आपके गांव में कोई BC Sakhi बन चुकी हैं तो भी आप BC Sakhi बन सकते हैं, लेकिन ये होना चाहिए कि उसका एक जो है वो किलोमीटर का हिसाब होता है। अगर आप फ़िलहाल तो आ, मैं आपको बताऊंगी पूरा इस, जो है इस डिटेल के बारे में कैसे भी सखी बनना है क्या। फ़िलहाल तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, वीडियोस देखते रहिए। अब इसके बाद मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आ, मधु गुप्ता जी हैं, उन्नाव का बघमर ये लिखा है बैंग गम गरमौ, पढ़ने में मुझे नहीं आ रहा थोड़ा। तो कब होगी ट्रेनिंग फ़िलहाल उन्नाव में, तो जैसे ही कोई आती है अपडेट मैं आपको ज़रूर बताएंगे। फिर कहकशा खानम जी दी रामपुर में कब होगी जी, ज़रूर बताएंगे। रामपुर में, रामपुर में तो फ़िलहाल तो जल्दी ही होने वाली होगी, रामपुर का नाम अक्सर आता रहता है। और इसके बाद में हम आपको बता दें कि महेश बाबू जी का है यहाँ पे कमेंट। तो देखिए इन्होंने पूछा है आप फ़ोन तो व्हाट्सएप नंबर देखिए मैं आपको अभी नहीं दे सकती, मैं अपना फ़ोन नंबर भी आ, आपको नहीं दे सकती फ़िलहाल। तो आपका यहाँ पे महेश बाबू दिखा रहा है और आपने लिखा देना चाहती हूँ जानकारी। आप अगर हमको जानकारी देना चाहती हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत स्वागत है, क्योंकि आपकी जानकारी से मेरा नहीं बाकी लोगों का भी भला होने वाला है। तो अगर आप समाज सेवा करना चाहती हैं, किसी का हेल्प करना चाहती हैं, तो आपको तो कोई भी माध्यम होगा आप उस पर कांटेक्ट कर सकती हैं। तो अगर आपका Instagram नहीं है तो बना लीजिए, वहाँ से हमको कांटेक्ट कर लीजिए और मैं आपका नाम शो करूँगी कि हाँ इन्होंने हमारी हेल्प करी और काफ़ी लोगों को जानकारी दी, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही ज्ञान बढ़ता है। तो आप ज़रूर वहाँ पे जाइए, अकाउंट बनाइए और हमें ज्वाइन कर लीजिए। और इस तरह से आप जो है आ, हमारा जो है आ, संदेश आप तक जाएगा और आपका संदेश हम तक आएगा। चलिए यहाँ पे इतने कमेंट जो थे, बहुत कमेंट, आप सभी लोग जुड़े रहिए। और एक रिक्वेस्ट और है कि जितनी भी BC Sakhi की ट्रेनिंग अभी तक नहीं हुई है और जहाँ जहाँ से भी आप लोग हैं, अपना नाम, अपनी गांव का नाम, अपना ज़िला का नाम ज़रूर कमेंट में लिखिए। और जहाँ जहाँ ट्रेनिंग अगर आपकी कॉल आ जाती है तो भी आप हमें कमेंट करके बताइए कि मैम हमारे यहाँ कॉल आ गई है। और जिनका जिनका भी ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाला है तो कॉल करके ज़रूर बताइए कि ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाला है। और जहाँ जहाँ अभी तक कॉल ट्रेनिंग कुछ भी नहीं आया है तो वो लोग भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इस BC Sakhi में बहुत सारे ऐसे पॉइंट है जो आपको जानना बहुत आवश्यक है। अभी ओडी अकाउंट कोई जानना आवश्यक है जिसकी ट्रेनिंग नहीं हुई है तो पहले से जानकारी हो जाएगी, आपको आसानी हो जाएगी। तो जुड़ जाइए और अपना नाम, गांव और जो है ज़िला ज़रूर बताइएगा। इस तरह से हम आपकी हेल्प कर पाएंगे।
जो पूरा देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में, तब तक के आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।